नमस्कार ये दैनिक भासकर की मॉर्निंग नियूस ब्रीफ है जया साहा को ग्रफतार कर सकती है फिल्म निर्माता मधु मोंटीना से भी पूच्टाच की जा सकती है अब कल की दिन से जोड़ी एहम खबर जान लीजिए क्रशी बिलों के विरोज में हंगामा करने पर राजसभा से नलंबेत आठ विपक्षी सांसदों ने संसद परिसर में राद भर धरना दिया जो सुबह 11 बजे खत्मुआ राजसभा के उपसभापती हरवंश सुबह चाय लेकर पहुँचे लेकिन सांसदों ने चाय पीने से मना कर दिया इस बीच लोगसभा से भी विपक्ष ने बाइकॉट किया और आठ सांसदों का निलंबन वापस लेने की मांग की नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने ड्रक्स मामले में दीपिका पादकूर और उनकी मैनेजर करिश्मा प्रकाश के बीच हुई बातचीज का खुलासा किया है जो 28 अक्तूबर 2017 को ही थी अगर दीपिका जोंच के घेरे में आती हैं तो उन पर गंभीर धाराओं में मामला दर्ज हो सकता है इस मामले में दिया मिर्जा का नाम भी सामने आया है 2016 के नवंबर में मोधी सरकार ने नोटबंदी का फैसला लागू किया इसके बाद यूपी में भारी बहुमत से चुनाव जीता अब बिहार में चुनाव होना है इस बीच केंद सरकार ने किसानों से संबंदे तीन विधे अक लाए है तीनों को लेकर देश भन में विरोध चारी है मगर इसके बीच भाजपा इनी विधेयोकों के बूते चुनाव में जीत की राह खोज रही है चुनावी हलफ नामे को लेकर NCP यानि राशवादी कॉंग्रेस पार्टी के प्रमुख शरत पवार महराश के CMO दवठाकरे और आदित्य ठाकरे जैसे कुछ आन नेताओं को इंकम टैक्स का नूटिस मिला है शरत पवार ने इसकी पुष्टी करते हुए केंद सरकार पर तंज कसा और कहा कि वो लोग मुझे बहुत चाहते है IPL के 13 सीजन का पहला मैच चिन्नाई सुपर किंग्स और मंबई इंडियन्स के बीच हुआ खबर ये है कि इसे टीवी पर 20 करोड लोगों ने देखा ये वर्ल्ड रिकॉर्ड है BCCI के सचेव जैशाह के मताबेक किसी भी खेल से जुड़ी लीग को पहले दिन इतने दर्शक्त नहीं मिले है अब आज की दिन से जुड़ा इतिहास जान लीजे समरशेश है नहीं पाप का भागी केवल व्याद जो तटस्त है समय लिखेगा उनके भी अपराद इसी के साथ आज की मर्निंग न्यूज ब्रीफ में बस इतना ही कल फिर आएंगे